ये देखिए फ्रेंड, अब हम इसके शोल्डर ज्वाइन करेंगे और हम इसका नेक बनाएंगे। तो उसके लिए हम सबसे पहले ये बैक का पल्ला लेंगे और उसको इस तरह से सीधा करके बिछा लेंगे। अब इसके ऊपर हमने ये आगे का पल्ला जो है इसको ऐसे इसके ऊपर बिछा लेना है। उल्टा साइड आपका जो है वो ऊपर की साइड आना चाहिए और सीधी साइड जो है वो अंदर की साइड आनी चाहिए और अंदर की साइड आपकी दोनों देखिए सीधी साइड आनी चाहिए। तो आपका ये जो आप sweater बना रहे हैं उसके कंधे जोड़ेंगे तो वो बिल्कुल अच्छे से बन जाएंगे, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी जो बिगनर्स हैं उनको। तो देखिए इस तरह से आप हम रख लेंगे इसको इस तरह से। और अब सबसे पहले हम इस साइड के जो इसके Fande हैं उसको कास्ट ऑफ करेंगे। तो देखिए बाइंड ऑफ करेंगे। तो देखिए कैसे करेंगे, इस तरह से इसको ले लेंगे। अब हम शोल्डर के फंदों को बाइंड ऑफ करेंगे। तो इसकी हमने जो सीधी साइड है दोनों की अंदर की तरफ रख ली है। तो इस तरह से इसको ज्वाइन करेंगे और सभी फंदों को बाइंड ऑफ कर देंगे। तो बाइंड ऑफ आप जैसे करते हैं वैसे ही कर सकते हैं, चाहे आप इस तरह से सीधी सीधे बुनकर सीधे Fande बुनकर बाइंड ऑफ कर लीजिए, चाहे आप इसको उल्टे Fande बुनकर बाइंड ऑफ कर लीजिए। ये आप पर डिपेंड है, जिस तरह से भी आप करना चाहें इस तरह से बुनकर भी कर सकते हैं। तो हम इसके सीधे Fande बुनकर इसको बाइंड ऑफ करेंगे। दो Fande एक साथ इस तरह से सीधे बुन लेंगे। अब नेक्स्ट फिर से दो Fande सीधे बुनेंगे। अब इस Fande को लेंगे और इस Fande के ऊपर से इस तरह से ड्रॉप करेंगे। फिर से नेक्स्ट हम दो Fande एक साथ ले लेंगे और दोनों को बाइंड ऑफ करेंगे, दो का एक बनाएंगे और ये वाला पीछे का फंदा इसके ऊपर से ड्रॉप करेंगे। अगर हम इसको टाइट हाथ से बाइंड ऑफ करेंगे तो हमारा जो शोल्डर है वो खिंचा हुआ सा महसूस होगा, तो इसलिए आपने इसको ढीले हाथ से ही बाइंड ऑफ करना है। तो देखिए ये सभी Fande बाइंड ऑफ यहाँ तक कर लेंगे। लास्ट का एक फंदा इसको भी बाइंड ऑफ कर देंगे। इसको हम यहाँ पर इस तरह से ले लेंगे इस Fande को। तो देखिए हमने इसकी एक साइड अच्छे से बाइंड ऑफ कर दी है। तो देखिए ये बिल्कुल भी खिंचा हुआ सा नहीं लग रहा है, बहुत ही स्मूथ इसका शोल्डर बना है। तो ऐसे ही हम ये देखिए इसकी दूसरी साइड को भी यहाँ से बाइंड ऑफ करेंगे। तो देखिए इस तरह से इनको लेंगे। थर्टी फोर फंदे हमने एक साथ नीडल पर ले लिए हैं, तो इसको हम बाइंड ऑफ कर लेंगे। दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे और इसको इसके ऊपर से ड्रॉप करेंगे। तो फिर से ऐसे ही ले लेंगे और इसके ऊपर से इसको ड्रॉप कर देंगे। ये देखिए इसी तरह से सभी फंदे बाइंड ऑफ कर देंगे। ये देखिए इसको इसके ऊपर से ड्रॉप करेंगे। लास्ट के टू स्टिचेस हैं, इसको भी ऐसे दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे और इस फंदे को इसके ऊपर से ड्रॉप करेंगे। अब देखिए ये हमारे पास एक फंदा यहाँ पर रह गया है, तो धागे को यहाँ से कट करेंगे और इसको इसके बीच में से ऐसे निकाल कर इस फंदे को भी बाइंड ऑफ कर देंगे। तो देखिए हमने इसके दोनों शोल्डर जो हैं वो बाइंड ऑफ कर दिए हैं। तो देखिए इस तरह से ये बहुत ही अच्छे से हमने इसे बाइंड ऑफ किया है, कोई भी खिंचाव इसमें महसूस नहीं हो रहा है, बहुत ही अच्छे से ये बाइंड ऑफ हुए हैं। तो अब हम इसके जो हैं वो नेक के फंदे यहाँ से उठाना स्टार्ट करेंगे। तो आपने इसके नेक के जो फंदे हैं वो इस तरह से आपने इसे रख लेना है सीधी साइड में। तो आपने इस साइड से जो आपका राइट हैंड साइड है उस साइड से सीधी साइड है, ये हमारे जो sweater है उसकी सीधी साइड है, उसकी राइट हैंड साइड से आपने यहाँ से लेकर ऐसे घुमाते हुए ये वाले फंदे यहाँ तक लेकर जाने हैं। तो आपने इस तरफ से इसके फंदे नहीं उठाने हैं, लेफ्ट हैंड साइड की तरफ से इसके फंदे नहीं उठाने हैं। अगर आप इस साइड से इसके फंदे उठाएंगे तो फिर आपके जो फंदे हैं वो आपको इसको बुनने में दिक्कत होगी, तो आपने हमेशा इसको ऐसे ही उठाना है। तो ये देखिए यहाँ से हम इसके फंदे उठाएंगे। तो यहाँ पर हम सर्कुलर नीटिंग करेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ये देखिए सर्कुलर नीडल्स ली हैं। ये इस तरह की नीडल आपको बहुत ही इजीली मार्केट में मिल जाएगी। अगर आप इसके साथ नहीं करना चाहते हैं तो इस तरह की नीडल जो होती हैं दोनों साइड वाली फोर नीडल्स, इसके साथ भी आप इसको बना सकते हैं। इस नीडल पर आपको निटिंग करना बताएंगे कि किस तरह से नेक बनेगा। तो मैंने यहाँ पर नीचे इसका जो ये देखिए बॉर्डर बनाया था वो हमने 12 नंबर यानी कि 12 नंबर की सिलाई पर ही बनाया था, तो इसलिए मैं इसका नेक भी 12 नंबर की सिलाई पर ही बनाऊंगी। तो देखिए कैसे करेंगे। यहाँ पर हमने इस तरह से ये वाली सर्कुलर नीडल जो है वो लेकर स्टार्ट कर लेना है। तो एक फंदा हमने यहाँ पर जो रख लिया था, जो लास्ट में हमारा बच गया था, जिसके साथ हमने ये बाइंड ऑफ किए थे जब फंदे, यहाँ पर लास्ट का फंदा हमने बाइंड ऑफ नहीं किया था। तो अब हमने यहाँ से इस फंदे को लेना है और यहाँ से फंदे उठाना स्टार्ट कर लेना है। ये देखिए इस तरह से ये लेंगे और साथ-साथ में से ही इसके फंदे उठाते जाएंगे। तो देखिए ऐसे आपने इस तरह से बिल्कुल इसके साथ-साथ ही फंदे उठाते जाएंगे। तो हमने जो इसके फंदे उठाने हैं वो आपने 70 से लेकर 80 तक आपने एक साइड के यहाँ तक, यहाँ तक सेंटर तक इसके एक साइड के 70 से लेकर 80 तक फंदे आपने उठा लेने हैं। तो जितने भी आपके फंदे रहेंगे दोनों साइड में आपने सेम ही उठाने हैं। तो कम से कम आप 70 और ज़्यादा से ज़्यादा आप 80 तक इसके फंदे उठा सकते हैं। तो इस तरह से हम इसके ये देखिए साथ साथ में फंदे उठाते जाएंगे। ज़्यादा गैप नहीं डालना है आपने फंदों में। तो एक आपने इसको जो फंदे उठाने हैं उसके लिए आपने क्या करना है, एक साइड के आपने फंदे एक बार उठाकर देख लेने हैं कि आपके कितने फंदे रहेंगे। तो दूसरे साइड के फंदे भी हम उसी हिसाब से ही उठाएंगे। तो देखिए ये बहुत ही इजीली हमारे जो फंदे हैं वो उठ जाते हैं। इस तरह से आपने पिकअप कर लेना है फंदे को ऐसे। ये देखिए, तो मैं सारे फंदे उठाकर आपको बताती हूँ।
ये देखिए यहाँ पर हमने एक साइड के इसके 77 फंदे उठा लिए हैं। अब हम इसकी दूसरी साइड के 77 फंदे ही उठाएंगे। तो देखिए यहाँ पर ये इसका सेंटर का फंदा है, अभी इसको हमने पिकअप नहीं करना है, इसको बाद में पिकअप करेंगे। तो देखिए यहाँ से सेंटर के फंदे के बाद में इसको ऐसे आगे रख लेंगे।
ये देखिए, इसको आगे रख लेंगे और इसके साथ में ही यहाँ से ही इसके फंदे उठाना स्टार्ट करेंगे। ये देखिए, इस तरह से हम इसके 77 फंदे इस साइड के भी उठा लेंगे।
इतने Fande बिल्कुल सफिशिएंट रहते हैं। तो ये वाले Fande हमने 18 से लेकर अबव एज, जितनी भी एज हो 18 प्लस के लिए इतने Fande हम नेक के उठाते हैं। ये देखिए फ्रेंड, 77 स्टिचेस हमने इस साइड में और 77 स्टिचेस इस साइड में हमने इसके उठा लिए हैं। अब हम यहाँ से फर्स्ट रॉ डालना स्टार्ट करेंगे। तो ये देखिए, ऐसे पीछे की साइड से हम फर्स्ट रॉ डालना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ से हम हमारा बॉर्डर स्टार्ट करेंगे। One by one ribbing stitch का बॉर्डर हम बनाएंगे। तो ये देखिए, यहाँ पर हमारा ये जो गैप है, यहाँ पर गैप को फिल करने के लिए हम यहाँ से एक फंदा उठा लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ से ऐसे एक फंदा उठाएंगे, इसको ऐसे ट्विस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर कोई भी जाली वगैरह नहीं बननी चाहिए, तो इसके लिए हमने इस Fande को ट्विस्ट किया है। तो अब हम यहाँ से निट करना स्टार्ट करेंगे। तो देखिए, यहाँ से हम इसे निट करना स्टार्ट करेंगे। तो पहला फंदा जो है इसको हम ऐसे बैक लूप से सीधा बुन लेंगे, क्योंकि हम one by one ribbing stitch का बॉर्डर बनाएंगे। तो अगर आप इस बॉर्डर को सीखना चाहते हैं तो इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहां जाकर आप सीख सीख सकते हैं। तो देखिए, नेक्स्ट फंदा हम उल्टा बनाएंगे, फिर से नेक्स्ट फंदा इसका हम ऐसे बैक लूप से सीधा बुनेंगे, फिर एक फंदा उल्टा, एक फंदा बैक लूप से सीधा, उल्टा, सीधा। ये देखिए, इस तरह से ये बॉर्डर बनाते हुए हम यहाँ तक बुनकर कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए, ये एक फंदा लास्ट का है, इसे उल्टा बना लेंगे। तो ये देखिए, जैसे हमने ऐसे यहाँ से स्टार्टिंग में एक फंदा उठाया था, तो अब यहाँ से फिर से एक फंदा उठाएंगे। तो हमने यहाँ से एक फंदा उठा लेना है। ये देखिए, इस तरह से इसको भी लेंगे और इसको टर्न कर लेंगे, टर्न करके लेंगे, नहीं तो फिर यहाँ पर जाली सी बन जाएगी। अब ये हमारा उल्टा फंदा है, धागा पीछे करेंगे, इसको हम ऐसे सीधा बुन लेंगे।
ये देखिए धागा आगे करेंगे, अब बाकी के फंदे वैसे ही बना लेंगे जैसे हम इसका बॉर्डर बनाते आ रहे हैं। एक उल्टा फंदा, एक फंदा बैक लूप से सीधा, फिर से धागा आगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा बैक लूप से सीधा। ये देखिए ऐसे ही इस सारी रो को यहाँ तक यहाँ तक मैं बुनकर आपको आगे बताती हूँ कि कैसे करेंगे। यहाँ तक हमने इसे निट कर लिया है और ये हमारा सेंटर का फंदा आ गया है। तो अभी हमने इसको नहीं इसके ऊपर नहीं लेना है। तो देखिए इसको कैसे बनाना है, मैं आपको एक ही बार इसे बताऊंगी, तो आप ध्यान से देखिए, हर बार आपने ऐसे ही इसे बनाना है। तो देखिए यहाँ पर हमने ये वाला फंदा जो है वो सीधा बुन लिया है और इसको हम धागे को पीछे ही रखेंगे। और ये वाला हमारा सेंटर का फंदा है, एक फंदा इस साइड का और एक फंदा दूसरी तरफ का, दोनों फंदे इस तरह से एक साथ लेंगे। ये देखिए ये सेंटर का फंदा है, एक फंदा इस साइड का, एक फंदा इस साइड का, दोनों तरफ के दो फंदे ले लेंगे, एक एक फंदा दोनों साइड का, और इसको ऐसे सीधा बना लेंगे। और सीधा बनाकर इसको लेफ्ट नीडल पर शिफ्ट कर देंगे। अब देखिए ये वाला फंदा जो है इसको हमने ऐसे ले लेना है। तो देखिए इसको आपने क्या करना है, ये वाला फंदा यहाँ पर लेकर आएंगे और इस फंदे को आपने ये देखिए बिल्कुल सीधा लेना है। तो देखिए जो भी साइड इसकी, ये देखिए ये वाली जो चेन है वो बिल्कुल सीधे आ रही है, इसको ऐसे लेकर जाएंगे और ये वाला फंदा भी लेकर जाएंगे, इस फंदे को इसके ऊपर से पास कर देंगे। तो ये देखिए ये वाला हमारा जो सेंटर का फंदा बन गया है। तो इसको आप यहाँ पर मार्क भी कर सकते हैं ताकि आपको पता चलता रहे कि आपका सेंटर का फंदा कौन सा है। और एक दो फंदे जब आप यहाँ पर बना लेंगे तो आपको इजीली फिर यहाँ से पता चल जाएगा। तो आप इसको फिर से यहाँ पर मार्क कर लीजिए, इसको हम यहाँ पर शिफ्ट कर देंगे और ऐसे ही इसको ये देखिए पहले मार्क कर लेते हैं और इसको ऐसे ही शिफ्ट कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर ये वाला हमारा सेंटर का फंदा है, इस साइड में हमने जैसा फंदा बनाया है, जैसे देखिए यहाँ पर ये वाला फंदा हमारा सीधा है तो दूसरी साइड में भी हमारा ये वाला फंदा भी सीधा ही रहना चाहिए। तो आपने दोनों तरफ ध्यान से देखना है। ये वाला अगर उल्टा रहेगा तो इस साइड में भी आपने उल्टा बनाना है, अगर इस साइड में सीधा है तो इस साइड में भी सीधा ही बनेगा। तो अब हमारा ये वाला फंदा भी जो है वो सीधा ही हम बनाएँगे। तो देखिए ऐसे बैक लूप से इसको ऐसे सीधा बना लेंगे। ये हमारा सेंटर का फंदा रहेगा, इसके दोनों साइड सीधे सीधे फंदे आएँगे। अगर उल्टे हैं तो दोनों साइड, इस साइड में उल्टा है तो इस साइड में भी उल्टा ही आएगा। तो बाकी का बॉर्डर हम सेम ही बना लेंगे, जैसे हम बुनते आ रहे हैं वैसे ही इस बॉर्डर को भी बनाकर कंप्लीट करेंगे। तो देखिए मैं यहाँ तक बुनकर कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर आगे आपको बताती हूँ कि कैसे करेंगे। उल्टा, ये देखिए ये हमारी वन रो कंप्लीट हो गई है। अब यहाँ से हम हमारी सेकंड रो कंप्लीट करेंगे और ऐसे ही इसे सर्कुलर बुनते हुए इसकी सभी रो कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए यहाँ से फिर से हम हमारी सेकंड रो स्टार्ट करेंगे। एक रो हमने कंप्लीट कर ली है। ये देखिए सीधा उल्टा पैटर्न आपने वही डालना है जो आप डालते आ रहे हैं। तो इसको हम बुनकर कंप्लीट कर लेते हैं। तो जितने भी हम इसकी रोज़ बनाएंगे वो आपको बता देंगे आगे कि हमने इसकी कितनी रोज़ बनाई है। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास जो टोटल फंदे हैं वो हमने कितने उठाए हैं। तो ये देखिए एक बार मैं आपको बता देती हूँ कि देख, ये देखिए यहाँ पर हमने 77 फंदे इस साइड में और 77 फंदे इस साइड में उठाए हैं। तो टोटल हमारे 154 फंदे इस साइड में और इस साइड में हो गए हैं। 77 फंदे इस साइड में और 77 फंदे इस साइड में हैं। टोटल 154 फंदे हैं और पीछे की साइड में हमारे पास 42 फंदे थे, तो हमने प्लस इसके दोनों साइड में एक एक फंदा उठाया था तो 44 फंदे हो गए थे। तो टोटल हमारे 77 प्लस 77 प्लस 44 टोटल हमारे 199 फंदे इसके अराउंड हो गए हैं। और ये हमारा सेंटर का फंदा है, तो हम इसे यहाँ पर हर बार इसका फंदा डिक्रीज़ करते जाएंगे। तो ये वाला मैं यहाँ पर ये सारा कंप्लीट करके आपको एक बार और दिखा देती हूँ कि सेंटर का फंदा आपने कैसे डिक्रीज़ करना है, फिर बाकी की रो रो आप बना लीजिए। तो मैं ये यहाँ तक करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फिर से हम ये सेंटर में आ गए हैं। ये हमारा सेंटर का फंदा है और इसके दोनों साइड में ये दो फंदे हैं। तो फिर से हम ये दो फंदे ऐसे इसको ऐसे उतार लेंगे और इन दोनों फंदों को बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। अब ये वाला हमारा जो फंदा है इसको वापस से नीडल पर उठा लेंगे इस तरह से। ये देखिए और इस फंदे के ऊपर से इस तरह से ड्रॉप कर देंगे और फिर से नीडल पर लेकर जाएंगे। तो अब हम इसे मार्क नहीं करेंगे। तो देखिए ये अब हम इसे इजीली देख सकते हैं, ये हमारा सेंटर का फंदा है। तो अब हम इसे यहाँ पर मार्क नहीं करेंगे। तो अब बाकी की हम सभी रोज़ की बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए फिर से इस साइड में उल्टा फंदा है तो इस साइड में भी ये उल्टा फंदा ही आएगा। तो जब आपने इसे बॉर्डर को स्टार्ट करना है यहाँ से, तो आप अगर इस बात का ध्यान रखेंगे तो आपका ये परफेक्टली बॉर्डर जो है वो बन जाएगा। तो अगर इस साइड में सीधा फंदा है तो सीधा बनाना है, इस साइड में भी अगर उल्टा है तो उल्टा ही बनाना है। तो बाकी की रो हम बना लेते हैं इसकी। मैंने यहाँ पर इसकी गले की नाइन रोज बना ली हैं। तो अब हम इसको यहाँ पर गले से जो है वो राउंड बॉर्डर इसका बनाएंगे।